in this question we have to show that the number lock 7 base 2 is an irrational number तो इसको हम कंडरेक्षान से प्रूव करते हैं तो हमें प्रूव करना ही कि ये कि ये राशनन लंबर है लट आस शूम धाट इस एराशनल लंबर सो बाइड डेफिनेशन यदि यह लॉक 7 बेस्टू एक रैशनल नंबर है तो हम लॉक 7 बेस्टू को पी बाई क्यू की फॉर्म में रेख सकते हैं वेर पी एंड क्यू आर इंटीजर एंड क्यू इस नॉट इक्वल टू जीरो so this is the definition of rational number यदी rational number है तो हम इसको पी बाई क्यू की फॉर्म में रिख सकते हैं तो let us assume that this is equal to P by Q where P and Q are integers and the denominator Q is not equal to 0 so by the definition of log 7 is 2 raise to power P by Q right अब दोनों तो पावर क्यू करते हैं so we we can say that 7 raise to power Q equal to 2 raise to power P अब यदि क्यू जो है जीरो का लावा कोई भी नंबर ले लेंगे तो it is अधर एन और नंबर परदी नेगेटिव है तो वन अपान करके वो और नंबर है जाएगा मेभी पॉजिटिव मेभी नेगेटिव है बट आरेचेस आरेचेस हम देखेंगे कुछ भी पुट करते हैं यह और नंबर नहीं हो सकता even number or reciprocal of an even number for all P belongs to integer minus 0 कि वो 0 पही ये 1 हो जाएगा और ये 1 होने के लिए कि भी 0 ना पड़ेगा पट Q is not equal to 0 that means we can say that LHS and RHS can never be equal क्योंकि RHS तो क्या होगा या तो even number होगा या reciprocal of even number होगा कि वल P equal to 0 पर ये 1 होगा LHS में Q 0 होनी सकता तो ये 1 होनी सकता otherwise देख्या होगा odd number या reciprocal of an odd number तो ये दोनों कभी भी equal नहीं हो सकते that means our assumption is wrong तो हमने जो अजियों किया था कि ये एक rational number ये गलत है that means a irrational number therefore log 7 base 2 is an irrational number right hands-proved